यार देखो, हमने लास्ट क्लास में कहाँ तक कर लिया था? लास्ट क्लास में हमने अपना ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला पढ़ लिया, हमने ग्रेविटेशनल फील्ड के बारे में बात कर ली। मेरे को फटाफट रिकॉल करा दो, what is the formula for gravitational field due to a point mass? कोई भी नहीं बोला। Gravitational field due to a point mass, G M by R square. किसी ने कुछ रिवाइज नहीं कर रखा लगता है। फिर हमने एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी पढ़ ली थी, that acceleration due to gravity at surface of the earth G M by R square, at a height G S into one minus two H by R, और डेप्थ पे G S into one minus D by R. चलो तो अब नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट कर लो। आज का जो टॉपिक चलने वाला है that is gravitational potential energy. Gravitational potential energy. अगर आपको याद हो यार, हमने last chapter work energy power पढ़ा था। तो लास्ट चैप्टर जब हमने वर्क एनर्जी पावर पढ़ा है तो उसमें मेरे को बताओ कि ग्रेविटेशनल फोर्स हमारा किस टाइप का फोर्स हुआ करता था?
Sir conservative.
कंजर्वेटिव फोर्स या non conservative force?
Sir sir conservative.
बिल्कुल, कि ये हमारा एक कंजर्वेटिव फोर्स है। अगर ये हमारा एक कंजर्वेटिव फोर्स है तो इसके अगेंस्ट मैं जो भी वर्क करूंगा वो हमारा किस फॉर्म में जाके कन्वर्ट हो जाएगा?
Sir electrostatic potential energy मतलब ग्रेविटेशन।
वो हमारा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाएगा। बिल्कुल। तो देखो अब हमें वही चीज करनी है। सबसे पहले अगर आप देखो हमारे ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला है G M one M two divided by R square. तो सबसे पहले तो मेरे को आप यही बताओ कि ये एक कांस्टेंट फोर्स है या एक ये वेरिएबल फोर्स है?
सर वेरिएबल है यहाँ पे।
बिल्कुल वेरिएबल फोर्स है। क्यों वेरिएबल फोर्स है? क्योंकि हमें साफ दिख रहा है कि हमारा फोर्स डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस पर डिपेंड कर रहा है। जैसे जैसे हम आर की वैल्यू को चेंज करेंगे हमारे फोर्स की वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो याद रखो ये हमारे पास एक टाइप का वेरिएबल फोर्स है। तो अगर कभी भी हमारे पास वेरिएबल फोर्स होता है तो हम वर्क डन कैसे कैलकुलेट करते हैं? बिल्कुल भी याद नहीं है, कोई रिस्पॉन्ड भी नहीं आ रहा। जब भी हमारे पास वेरिएबल फोर्स होता है और फोर्स हमारा डिस्प्लेसमेंट पे डिपेंड करता है तो हम फॉर्मूला यूज करते हैं work done is equals to F dot D X, जहां पे हम लिमिट्स लगा देते थे फ्रॉम एक्स वन से लेके एक्स टू तक की। तो यार इधर भी अब बस सीधा सीधा वही करना है। देखो अब मैं क्या चीज एक्सप्लेन कर रहा हूँ भाई, मैं कह रहा हूं कि सपोज ये हमारा सरफेस ऑफ द अर्थ हो गया, इसका रेडियस मैंने ले लिया कि सपोज इसका रेडियस है आर और इसका जो मास है दैट इज सपोज एम। मैं क्या कर रहा हूं, सपोज मैंने पार्टिकल को कहीं ना कहीं पॉइंट ए पे रखा है, ये हो गया हमारा पॉइंट ए। मैं उस पॉइंट ए को बी तक शिफ्ट करा रहा हूं।
ये मैंने ए से बी तक बहुत छोटा सा डिस्प्लेसमेंट कराया है, तो इस छोटे से डिस्प्लेसमेंट को मैं कितना अज्यूम कर रहा हूं? इस छोटे से डिस्प्लेसमेंट को मैं dx assume कर रहा हूं।
जी
ये पॉइंट ए मेरा कितने डिस्टेंस पे था? मैं अज्यूम कर रहा हूं कि भैया ये जो पॉइंट ए है वो मेरा किसी एक डिस्टेंस पे है from the centre of the earth, ये मेरा x distance पे है। तो देखो मैं क्या लिखूंगा, work done is equals to gravitational force का फॉर्मूला लिखूंगा पहले, तो ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला आ जाएगा G capital M mass of the earth into small m mass of the object divided by इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, एक्स स्क्वायर, और मैंने इसको थोड़ा सा डिस्प्लेस कराया है, कितना डिस्प्लेस कराया है, dx displace कराया है, और यहां पे मेरे को लगाना है इंटीग्रेशन का साइन। यहां तक का पहले चेक करके बताओ, यहां तक कोई दिक्कत है तो पूछ लो।
क्लियर है सर।
क्लियर है? Very good. अब याद रखो यार, हम है ना पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करना चाहते हैं, तो मैंने आपको वर्क एनर्जी पावर में भी समझाया था कि पोटेंशियल एनर्जी के लिए हमें कुछ ना कुछ रेफरेंस चाहिए। तो इधर हम क्या करना चाह रहे हैं, बेसिकली हम पार्टिकल को इन्फिनिटी से लेके आना चाह रहे हैं और किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे रखना चाह रहे हैं। हम इन्फिनिटी से क्यों लेके आ रहे हैं पार्टिकल को, क्या कोई ये समझा सकता है? भाई क्या हो गया, बहुत कम रिस्पॉन्ड क्यों जा रहा है? पहले इतना बता दो सबको, यहां तक क्लियर है या नहीं? Dhruv, Disha, Gagandeep,
Yes sir.
Done,
Yes sir.
Yes sir.
बढ़िया। तो ऐसा करते हैं, पहले तो नेक्स्ट स्लाइड पे लिख देता हूँ ये फॉर्मूला, फिर इसके आगे की बात करते हैं। भाई मैंने फॉर्मूला लिखा G mass of the earth, mass of the particle, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस dx। मेरे को लिमिट चाहिए x1 और x2 की। तो मैं आपको क्या कह रहा हूं कि भैया सपोज ये हमारी अर्थ है, इसका रेडियस है r, इसका मास है m। मैं हमेशा अज्यूम यही करूंगा कि पार्टिकल इन्फिनिटी से आ रहा है। इन्फिनिटी से क्यों आ रहा है? क्योंकि अगर मैं किसी पॉइंट को इन्फिनिटी कंसीडर कर रहा हूं, मतलब ये वाला पॉइंट मेरा ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर है। अगर कोई भी पॉइंट ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर होता है तो उस पर फोर्स कितना लग रहा होता है?
Zero.
Very good Sahil. अगर कोई भी पॉइंट फील्ड के बाहर है तो उस पर कोई फोर्स नहीं लगता, तो इसलिए इस पॉइंट को इन्फिनिटी कहा जाता है। अगर इस पे कोई फोर्स नहीं लग रहा तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी? इसकी पोटेंशियल Energy zero होगी।
जाते zero.
तो इसलिए इसको हम ऐसा रेफरेंस पॉइंट मानते हैं क्योंकि इस पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी और फोर्स दोनों के दोनों जीरो होंगे और ये पॉइंट मेरा ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर होगा। अब मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूं कि मैं इस पार्टिकल को इन्फिनिटी से किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे रख रहा हूं। कितना पॉइंट है वो? पॉइंट पी है, और सरफेस से उसकी हाइट कितनी है? सरफेस से उसकी हाइट एच है। तो मेरे को बताओ सेंटर से डिस्टेंस लेते हैं हम, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स सेंट्रल फोर्स है, तो सेंटर से पॉइंट पी तक का डिस्टेंस कितना हो जाएगा?
Sir
You uh,
Centre से पॉइंट पी तक का डिस्टेंस कितना हो जाएगा? आर प्लस एच हो जाएगा। क्या इतनी बात मानते हो?
Yes.
इस r प्लस एच को हम स्मॉल are से डिनोट कर रहे हैं बस। स्मॉल आर का मतलब कि भैया सेंटर से लेके जो ये फाइनल पोजीशन हमने रखी है, इसको मैं r प्लस एच दो वेरिएबल्स हो जाएँगे तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा लिखने में भी और समझने में भी, तो इसलिए मैं इस डिस्टेंस को स्मॉल आर ले रहा हूँ। तो देखो जब मैं वर्क डन कैलकुलेट करूँगा ना, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा G M M by X square into D X, और अब मैं अज्यूम करूँगा कि मैं पार्टिकल को हमेशा इंफिनिटी से स्टार्ट करा रहा हूँ और कहाँ पे रख रहा हूँ, आर डिस्टेंस पे रख रहा हूँ। अब चेक कर लो, अब जो मैं स्टेप बोल रहा हूँ वो क्लियर हुए या नहीं?
Yes sir.
डन। तो भैया हमारे पास फाइनल फॉर्मूला आ जाएगा, जब हम इसको पूरे को सॉल्व कर देंगे फाइनल फॉर्मूला आ जाएगा G M M by R, negative में आएगा। अब यार मैंने आपको कल ही बोला था यार प्लीज इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के फॉर्मूले याद रख लेना। अगर आप इलेक्ट्रोस्टैटिक Potential energy का फॉर्मूला अगर आपको याद होता, इलेक्ट्रोस्टैटिक Potential energy का फॉर्मूला होता है K Q one Q two by R. तो देखो मैंने आपको कल ही बताया था, सेम वही चीज है। क्यू वन की जगह क्या हो जाएगा, पहला मास, इधर पहला मास क्या है, अर्थ है। क्यू टू की जगह हो जाएगा दूसरा मास, मतलब टेस्ट मास, और दूसरा मास क्या है, स्मॉल एम। डिस्टेंस सेम, के की जगह हम किससे रिप्लेस कर देंगे उसको, माइनस जी से रिप्लेस कर देंगे, जहाँ पे माइनस साइन क्या इंडिकेट करेगा कि भैया ये फोर्स हमेशा अट्रैक्टिव फोर्स है, बस ये इंडिकेट करेगा। और यही वर्क डन किस फॉर्म में स्टोर हो जाएगा, यही वर्क डन Potential energy के फॉर्म में स्टोर हो जाएगा, क्योंकि हमने जो भी काम किया है ये, ये ग्रेविटेशनल फोर्स के अगेंस्ट काम किया है, कंजर्वेटिव फोर्स के अगेंस्ट काम किया है, इसलिए यही चीज Potential energy के फॉर्म में स्टोर हो जाएगी। चेक कर लो, अब कोई दिक्कत हो तो बता दो।
No sir.
बढ़िया बढ़िया। तो इस पे भी एक क्वेश्चन मैं कराऊँगा, एक क्वेश्चन आप खुद करना ट्राई फिर।
Done sir.
डन। ये मैंने जान पूछ के डेरिवेशन कराई है, क्यों कराई है, क्योंकि ये डेरिवेशन हमारे काम की है इसलिए कराई है। अब सबसे पहला क्वेश्चन देखो, इस पे क्या क्वेश्चन आता है। बहुत सिंपल क्वेश्चन आता है, इस पे जो भी आएगा। क्वेश्चन यही है कि हमने एक इक्विलेटरल ट्रायंगल लिया है और इक्विलेटरल ट्रायंगल के हर एक वर्टेक्स पे, इक्विलेटरल ट्रायंगल के हर एक वर्टेक्स पे हमने सेम मास प्लेस कर दिया। भैया डिस्टेंस ले लो ए ए ए। क्वेश्चन ने क्या बोला है, find the potential energy of the system. इस पूरे कॉन्फ़िगरेशन की Potential energy फाइंड करनी है। Find the potential energy of the system.
अब आ जाओ सॉल्यूशन पे। जैसे मैंने कहा एक पार्ट मैं कराऊंगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आप करोगे। देखो जब भी हम पोटेंशियल एनर्जी फाइंड करना चाहते हैं तो फिर से रिकॉल करो, मेरा इनिशियल पॉइंट हमेशा क्या होगा? इन्फिनिटी। तो वही चीज इधर अज्यूम करनी है।
इन्फिनिटी।
भाई मैंने क्या अज्यूम करूंगा कि पहले तो इस इक्विलेटरल ट्रायंगल पे कोई मास नहीं होगा। मैं एक मास पार्टिकल को लेके आया इन्फिनिटी से और उसको यहां पे रख दिया। मेरे को बताओ जब मैं इस मास पार्टिकल को इन्फिनिटी से लेके आया हूंगा और मैंने यहां पे रखा होगा तो क्या कोई भी अभी पोटेंशियल एनर्जी होगी?
No sir.
अभी कोई भी पोटेंशियल एनर्जी नहीं होगी। क्यों? इसका रीजन तो दो, क्यों?
Work done zero.
Sir उसने कोई वर्क डन नहीं किया है सर वहां तक जाने के लिए।
इसका रीजन ये है कि भैया वर्क डन सिर्फ तभी होता है जब मैं किसी फोर्स के अगेंस्ट काम करूं। जैसे इधर मैं पार्टिकल को इन्फिनिटी से लेके आया, इन्फिनिटी पे फोर्स है जीरो, लेकिन मैं पार्टिकल को इन्फिनिटी से कहां लेके जा रहा हूं? किसी एक की ग्रेविटेशनल फील्ड में लेके जा रहा हूं। जब मैं किसी एक की ग्रेविटेशनल फील्ड में लेके जा रहा हूं तो अब पॉइंट पी पे फोर्स लगेगा। तो अगर मैं किसी फोर्स के अगेंस्ट काम करूं या किसी फील्ड के अगेंस्ट काम करूं तभी तो पोटेंशियल एनर्जी या वर्क डन होगा। इधर कोई और मास प्रेजेंट है ही नहीं। जब कोई और मास प्रेजेंट है ही नहीं तो क्या किसी की ग्रेविटेशनल फील्ड होगी यहाँ पे? नहीं, कोई ग्रेविटेशनल
नो।
No sir.
फील्ड नहीं होगी। तो इसलिए इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी यहाँ पे? जीरो, पहले पार्टिकल की।
Zero.
अब मैंने क्या किया, मैं दूसरा पार्टिकल मास एम से इन्फिनिटी को, मतलब इन्फिनिटी से दूसरे पार्टिकल को यहां उठा के लेके आया। अब क्या कुछ ना कुछ वर्क डन होगा? हाँ, अब कुछ ना कुछ वर्क डन होगा। क्यों वर्क डन होगा? क्योंकि अब मेरे पास पहला मास है, उसकी फील्ड होगी यहाँ पे। अब ये दोनों मास अट्रैक्ट कर रहे होंगे तो मतलब कुछ ना कुछ फोर्स लगेगा इस वाले मास पे, तो इसलिए इसके पास पोटेंशियल एनर्जी आएगी। और पोटेंशियल एनर्जी आएगी जी पहला मास दूसरा मास डिवाइडेड बाय इन दोनों के बीच का distance, that is G M M by A, और ये होगा नेगेटिव में। सब लोग चेक कर लो पहले यू वन और यू टू तक। मेरे को बताओ इस मास को कितने मासेस अट्रैक्ट कर रहे होंगे?
Yes Two.
दो। तो इस पे जब पोटेंशियल एनर्जी लिखूंगा तो दो एनर्जी लिखनी पड़ेगी, एक इस वाले मास की वजह से और एक ये दूसरे वाले मास की वजह से। तो पहले इस वाले मास की वजह से लिखूंगा तो minus G M M by A, फिर इस दूसरे वाले की वजह से लिखूंगा तो minus G M M by A. Check कर लो, मैंने सारी पोटेंशियल्स लिख दी हैं। अब मेरे को टोटल पोटेंशियल एनर्जी चाहिए तो इन सारी एनर्जीज को मैं ऐड कर दूंगा। तो इनको ऐड करके मेरे को बताओ फाइनल आंसर कितना आ रहा है। भाई ये तीन टर्म्स आ रहे हैं तो सीधी बात minus three G M square by A.
Yes sir.
भाई चेक कर लो। मृदुल, प्रज्वल,
Yes sir.
ठीक है।
सर ये You to है, ये हमने सिर्फ एक पॉइंट के लिए लिया कि मतलब जिसकी Potential energy है।
महेश, हाँ बोलो। देखो फिर से समझा देता हूँ। जब मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे इक्विलेटरल ट्रायंगल ले रहा था ना, तो जब मैं पहले मास को लेके आया तो यहाँ पे और कोई मास है ही नहीं जो इस पे फोर्स दे, तो इस पे फोर्स जीरो लग रहा था, इसलिए इसकी Potential energy जो मैंने you one लिखी वो जीरो लिख दी। लेकिन जब मैं एम टू को दूसरे मास को लेके आया, तब इस पे कौन सा मास फोर्स लगा रहा था, तब इस पे अकेला ये वाला मास था जो फोर्स लगा रहा था। तो जब मैं you to लिखूंगा तो माइनस जी ये दोनों मास और इनके बीच का डिस्टेंस, क्योंकि यही फॉर्मूला है Potential energy का। क्लियर हो गया समीक्षा?
Yes sir. Yes sir.
अब जब मैं तीसरा मास लेके आया तो इसको कितने मास अट्रैक्ट कर रहे हैं, इसको दो मास अट्रैक्ट कर रहे हैं।
Two.
तो जब मैं इसके लिए Potential energy लिखूंगा तो कितने टर्म आएंगे, तो दो टर्म्स आएंगे।
Yes sir.
Done. तो ये जब कंप्लीट हो जाए तो बता दो। फिर इसी में मॉडिफिकेशन क्या है, बस हल्का सा मॉडिफिकेशन है, जैसे मैंने कल की क्लास में कराया था कि अब मैं आपको ट्रायंगल की जगह दूंगा स्क्वायर, स्क्वायर के हर एक वर्टेक्स पे मास प्लेस्ड है एम एम एम, तो आपको बताना है उस सिस्टम की Potential energy कितनी होगी।
Done sir.
Done sir.
Done. चलो तो अब ये अपने आप कैलकुलेट करके बता दो कि भैया इस वाले सिस्टम की Potential energy कितनी लिखूं। स्क्वायर है, स्क्वायर के हर एक वर्टेक्स पे मास प्लेस्ड है एम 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 और साइड ए है। हाँ साहिल बोलो,
सर अगर उसके ट्रायंगल के सेंट्रॉइड पे निकालना होगा Potential energy.
वो भी कर देते हैं साहिल, अभी वो भी कैलकुलेट कर लेते हैं। चलो इस क्वेश्चन के बाद वो वाला क्वेश्चन दे देता हूँ।
सर इसमें भी सेम कंडीशन ही है ना कि इन्फिनिटी से पहले एक लेके आएंगे फिर दूसरा।
हाँ ये कंडीशन क्वेश्चन में बोली नहीं जाएगी, ये अपने आप ही आपको अज्यूम करना है। क्वेश्चन अगर कह रहा है find the potential energy of the system, तो भाई ये चारों मासेस को मैं एक एक करके लेके आ रहा हूँ, तब जाके ये कॉन्फ़िगरेशन बनी होगी, तब जाके ये सिस्टम पूरा तैयार हुआ होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारी क्लास में भैया सपोज 68 स्टूडेंट्स हैं, तो 68 स्टूडेंट्स हमने क्या करा, एक एक बच्चे को पकड़ा, भैया तू भी आजा, तू भी आजा, तू भी आजा, तब जाके ये पूरा एक बैच तैयार हुआ है। तो वही वाली कहानी है।
Minus six G M square upon A.
नहीं रुचि, थोड़ी सी जल्दबाजी कर दी आपने, सही से चेक करो फिर से।
Sir minus G M square upon A plus G M square upon two A square.
हम्म, देख लेते हैं चलो। तो भैया ऐसा करते हैं, हाँ बोलो, किसी और का भी साहिल तुम्हारा आ गया?
Yes sir, four under root two G M upon R.
हाँ बताओ।
ए
मतलब ए हो जाएगा। सही है सही है सही है सही है। जहां तक मेरे ख्याल से आंसर आपका वाला ही सही है, बाकी अभी चेक कर लेते हैं, कंफर्म कर लेते हैं। तो भैया सबसे पहले अज्यूम कर लो मैं बाकी मासेस को रब कर रहा हूं कि पहले कोई भी मास नहीं था, पहले मैं सिर्फ डी वाले को लेके आया इन्फिनिटी से उठाकर। तो मेरे को बताओ कितनी Potential energy होगी डी वाले की?
Zero.
Sir zero.
Zero. फिर मैं सी वाले को उठा के लेके आया इन्फिनिटी से, तो बताओ सी वाले के लिए Potential energy कितनी लिखूं?
So minus G M M
Minus G M M by A.
Very good. उसके बाद फिर मैं लेके आया बी वाले को, तो जब मैं बी वाले को लेके आया तो उसकी Potential energy बताओ कितनी लिखूं?
So minus G M M upon A minus G M M upon
Very good. अब देखो हमें डी और बी के लिए ये वाला डिस्टेंस चाहिए, तो ये वाला डिस्टेंस तो रूट टू ए होगा, कल की क्लास में ही तो डिस्कस किया।
Yes sir.
Yes, sir.
Done. अब उसके बाद जब मैं ए वाले मास को लेके आया हूं इन्फिनिटी से, तो ए वाले के लिए कितने टर्म्स होने चाहिए? ए वाले के लिए ये वाला भी फोर्स लगाएगा, ये वाला भी फोर्स लगाएगा, ये वाला भी फोर्स लगाएगा, तो टोटल तीन टर्म्स होने चाहिए। तो पहले बी वाले के लिए लिख देता हूं, तो बी वाले के लिए तो हो जाएगा G M square by A. फिर डी वाले के लिए लिख देता हूं, डी वाले के लिए भी सेम होगा, minus G M square by A. लेकिन सी वाले के लिए तो हमें ये वाला डिस्टेंस चाहिए होगा, तो इसके लिए आएगा minus G M square by root two A. अब इन सारे को मैं ऐड कर दूंगा तो मेरे पास नेट आ जाएगा। तो मेरे को दिख रहा है ये टर्म दो तीन चार, ये चार टर्म तो सेम है, तो चुपचाप लिख दो minus four G M square by A. फिर ये वाला टर्म और ये वाला टर्म दो बार है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? Two G M square by root two A. अब इसमें से आप अपने आप देख लो क्या कॉमन आप लेना चाहते हो, कैसे इसको और सिंप्लीफाई करना चाहते हो, वो कंप्लीटली आपकी मर्जी है और ऑप्शन पे डिपेंडेंट है कि आप इसमें से कितना कॉमन, कितना क्या और सिंप्लीफाई करना चाहते हो।
Done sir.
Done. ये क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर है, चेक कर लो।
Yes, sir.
Yes sir.
बहुत बढ़िया। कर दूं नेक्स्ट क्वेश्चन?
सर एक बार इसका रिजल्ट, सर रिजल्ट बता दो एक बार ना फिर से।
अ, मतलब कैसे पूरा ये कैसे सॉल्व हुआ?
Yes sir.
ठीक है संजना। संजना देखो हमारे पास minus G M square by A, ये टोटल कितने टर्म्स आ रहे हैं? ये टोटल चार टर्म्स आ रहे हैं। तो अगर मैं इनको ऐड करूंगा तो मेरे पास फोर हो जाएगा ना, वन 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 ऐसे करके, तो minus four G M square by A. फिर ये जो दूसरा Term है ये कितनी बार आ रहा है?
Yes sir.
ये दो बार आ रहा है, तो minus two G M square by root two A.
Yes sir, clear.
Clear है? चलो डन।
चलो भैया अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रहा हूँ ये आपके एक एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो चेक करो आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भैया हम एक पार्टिकल को सरफेस ऑफ द अर्थ से, याद रखो हम क्या कर रहे हैं, इस पार्टिकल को सरफेस ऑफ द अर्थ से किसी एक हाइट पे लेके जा रहे हैं। मैं इसको किसी एक हाइट पे ले गया, कितनी हाइट पे ले गया इस पार्टिकल को? मैं ले गया हाइट are पर, और रेडियस भी कितना है अर्थ का, अर्थ का रेडियस भी आर है, मास एम है, आपको पता ही है। इस पार्टिकल का मास ले लो स्मॉल एम। क्वेश्चन क्या फाइंड करने के लिए कह रहा है? Find the gain in potential energy, find the gain in potential energy. तो बताओ इसको आप कैसे कैलकुलेट करोगे? Find the gain in potential energy. Gain का मतलब इनिशियल ज्यादा होगी या final?
Final.
Sir final.
Final.
Very good भाई, अगर हम गेन की बात कर रहे हैं तो मतलब फाइनल Potential Energy ज्यादा होगी। तो सबसे पहला काम कर लेते हैं, हम इनिशियल Potential Energy calculate करते हैं। भैया Potential Energy का फॉर्मूला होता है minus G M M upon जो भी डिस्टेंस होगा, लेकिन डिस्टेंस कहाँ से लेना है एक बात बताओ, अगर आप अपनी डेरिवेशन चेक करो, हमने डिस्टेंस कहाँ से लिया था?
सेंटर से।
सेंटर ऑफ द अर्थ से। तो यहाँ पे जब मेरा पार्टिकल सरफेस पे है तो मेरे को बताओ सेंटर से सरफेस तक का डिस्टेंस कितना लिखूं मैं?
Sir, R.
Very good, check कर लो क्या इसमें कोई दिक्कत इनिशियल Potential Energy में?
No sir.
अब बात करते हैं फाइनल Potential Energy की। तो final Potential Energy minus G M M, मेरे को बताओ अब सेंटर से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हो गया?
Sir two R.
Very good. तो यार अब मैंने आपको इनिशियल दे दी, फाइनल दे दी, कैलकुलेट कर लो गेन, बस क्वेश्चन खत्म। अब कुछ बच्चे ये भी पूछ सकते हैं कि सर इधर डिनोमिनेटर छोटा है, इधर डिनोमिनेटर बड़ा है, तो you final बड़ा कैसे हो गया? क्या किसी के माइंड में ये क्वेश्चन भी आया है क्या?
Yes sir.
साहिल तुम्हारे माइंड में, चलो कि भैया इधर डिनोमिनेटर बड़ा है सर, फिर ये यूएफ कैसे बड़ा हो गया? बल्कि बड़ा तो यूआई होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे डिनोमिनेटर छोटा है। ये बात सही होती, लेकिन कब? जब यहाँ पे पॉजिटिव पॉजिटिव होता। लेकिन यहाँ पे मैंने क्या लगाया है? नेगेटिव। तो अगर मैं माइनस टू आर ले रहा हूं तो ये ओवरऑल वैल्यू नेगेटिव में छोटी जा रही है, मतलब अल्टीमेटली बड़ी हो रही है ये वैल्यू। नेगेटिव साइन की वजह से उल्टा फर्क आ रहा है। क्या ये चीज क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
Done.
तो देखो जब मैं गेन इन Potential energy की बात करूंगा तो मेरे पास आंसर आएगा U final minus U initial. तो यू फाइनल है minus G M M upon two R minus of minus G M M upon R. तो माइनस माइनस क्या बन जाएगा, प्लस बन जाएगा। तो जरा इसको एलसीएम लेके सॉल्व करके बताओ भैया आंसर कितना आ रहा है। अब ये तो बहुत छोटा सा मैथमेटिक्स है, इतना तो सबको आता ही होगा। संजीव चेक करके बताओ क्लियर है क्या, किसी का आंसर आया?
Sir G M M upon two R.
तो सॉल्व करके देख लेते हैं भैया। एलसीएम लूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, मेरे पास एलसीएम में आएगा टू आर, तो यहाँ पे तो बच गया माइनस जी एम एम, यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे टू आर और आर को डिवाइड करूंगा टू बचेगा, तो यहाँ पे आएगा टू जी एम एम। तो हमारे पास फाइनल आ रहा है G M M upon two R. Sanjana बिल्कुल सही है आपका आंसर। लेकिन अब देखो ऑप्शन में क्या गिवन था, ऑप्शन ये गिवन थे, तो मेरे को बताओ इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा मार्क करूं? क्या हमारा आंसर ऑप्शन से मैच कर रहा है?
नो सर, बट।
हमारा आंसर ऑप्शन से मैच नहीं कर रहा है। इधर आप एक चीज नोटिस करो, इधर हमारा स्मॉल जी आ रहा है, लेकिन हमारा जो आंसर निकल रहा है वो किसके बीच में निकल रहा है, वो तो कैपिटल जी के टर्म्स में निकल रहा है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, कैपिटल जी को स्मॉल जी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो मेरे को याद दिलाओ, what is the formula for acceleration due to gravity at the surface of the earth? G M by R square. तो क्या मैं इसमें जी एम को लिख सकता हूं? इसी से कन्वर्ट करके लिखूंगा तो जी एम किसके बराबर हो जाएगा, स्मॉल जी आर स्क्वायर के।
G R
तो यहाँ पे वही करना है, इस जी एम को रिप्लेस कर दो और अपना फाइनल आंसर बताओ और चेक करो किससे मैच कर रहा है। तो भैया इस जी एम को रिप्लेस करूंगा तो मेरे पास आएगा G R square into M divided by two R. अगर मैं देखूं आर और आर कैंसिल हो गया तो मेरे पास फाइनल आंसर आ रहा है हाफ एम जी आर। तो कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा? Correct option will be B, half M G R.
second.
Done sir.
Done, बहुत बढ़िया भैया।
Done sir.
Done. चलो अब वापस अपने पुरानी डेरिवेशन पे आ जाओ और चेक करो आपको फिर से ये चीज समझ में आई या नहीं आई, क्योंकि अब मैं इसी पे दूसरा कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं। मैंने आपसे अभी क्या करवाया, मैंने आपसे Potential energy कैलकुलेट कराई। तो हमने Potential energy के लिए क्या अज्यूम किया कि मैं पार्टिकल को इन्फिनिटी से लेके आ रहा हूं। इन्फिनिटी से क्यों लेके आ रहा हूं? क्योंकि वो पॉइंट मेरा ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर है। ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर है तो उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा, Potential energy जीरो होगी। इन्फिनिटी से लेके आ रहा हूं और इसको फील्ड में रख रहा हूं, तो इसलिए मैंने initial, initial displacement, initial position क्या ली है? इन्फिनिटी। और फाइनल पोजीशन क्या ली है मैंने? फाइनल पोजीशन वो पॉइंट लिया है जहां पे मैंने पार्टिकल को ला के रखा। अब आपको इसमें उल्टा करना है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, ध्यान देना, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है एस्केप वेलोसिटी। एस्केप वेलोसिटी का मतलब क्या है कि भैया मैं चाहता हूं कि मैं पार्टिकल को सरफेस ऑफ द अर्थ से फायर करूं। मतलब हमारा कोई पार्टिकल है जो ग्राउंड पे है, मैं उसको ग्राउंड से फेंकना चाहता हूं और कुछ इस तरीके से फेंकना चाहता हूं कि वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर पहुंच जाए। तो उस चीज को हम कहेंगे एस्केप वेलोसिटी। मतलब पार्टिकल को कितनी वेलोसिटी से फेंका जाए, पार्टिकल को कितनी वेलोसिटी से फेंका जाए जिससे वो इसकी ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकल जाए। तो मेरे को बताओ अब की बार मैं इसमें इनिशियल लिमिट क्या लूं और फाइनल लिमिट क्या लूं। अब की बार मैंने पार्टिकल को कहां से स्टार्ट कराया है?
R to infinity.
Very good भाई, मैंने अब की बार पार्टिकल को सरफेस से स्टार्ट कराया है। सरफेस से सेंटर तक का डिस्टेंस कितना होता है? आर। मैं इसको ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर पहुंचाना चाह रहा हूं, तो ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर पहुंचाऊंगा तो कितना फाइनल पोजीशन आएगा? फाइनल पोजीशन इन्फिनिटी आएगी भाई।
Infinity.
वेरी गुड। तो मैं क्या करूंगा, हाँ भैया हमने वर्क एनर्जी थ्योरम में पढ़ा है कि वर्क का formula change in kinetic energy भी होता है। चेंज इन काइनेटिक एनर्जी का मतलब क्या है कि मेरे को यह पता करना है कि work done is equals to, क्या इसको मैं हाफ एम वी स्क्वायर से इक्वेट कर सकता हूं?
Yes.
Yes sir.
डन। तो भाई हम क्या करेंगे, जब भी मैं एस्केप वेलोसिटी निकालूंगा ना, देखो एस्केप वेलोसिटी के लिए मैं सेम वही सब लिखूंगा, G M M upon x square into D x, लेकिन अब की बार लिमिट चेंज कर दूंगा, लिख दूंगा आर से लेके इन्फिनिटी तक। जो मेरे पास फाइनल आंसर आएगा वर्क डन का, उसको किससे इक्वेट कर दूंगा मैं? हाफ एम वी स्क्वायर से इक्वेट कर दूंगा।
Square.
चेक कर लो यहां तक की चीजों में कोई डाउट है?
No.
No sir.
बढ़िया। तो अगर यहां तक कोई डाउट नहीं है तो मैं बस इतना चाहता हूं आपको कि ये वाला तो आंसर आपको पता ही है कि ये वाला आंसर कितना आता है। ये वाला आंसर आता है G M M upon R. इसको बस इक्वेट करना है हाफ एम वी स्क्वायर से। इक्वेट करके आप मेरे को वी की वैल्यू दे दो और ये वेलोसिटी कहलाएगी हमारी एस्केप वेलोसिटी। ये वेलोसिटी हमारी कहलाएगी एस्केप वेलोसिटी। तो इतना कैलकुलेट करके दे दो बस।
Sir root two G M upon R.
Very good. तो इधर हमें क्या नोटिस होगा, सबसे पहले तो स्मॉल एम स्मॉल एम कट जाएगा। तो मैं अगर इसको कैलकुलेट करूं तो मेरे पास एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला आएगा root G M upon R. ऊपर से फिर से वही चीज कर दो भैया, मैं जी एम को किससे रिप्लेस कर सकता हूं?
G square.
Sir G.
Small G R square से रिप्लेस कर सकता हूं।
Yes sir.
Yes.
एक चीज हम भूल गए, यहाँ पे टू है तो टू इधर न्यूमरेटर में भी आएगा, ये चीज को किसी ने बताई नहीं। तो अगर मैं एस्केप वेलोसिटी को कन्वर्ट करूं तो मेरे पास आ जाएगा टू जी आर. आपको ये दोनों ही फॉर्मूले याद रखने पड़ेंगे, दोनों ही फॉर्मूले इंपॉर्टेंट हैं। डिपेंडेंट अपॉन क्वेश्चन में क्या-क्या चीजें गिवन है उसके अकॉर्डिंग हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे। आपको सबसे इंपॉर्टेंट इस पे क्या पूछा जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट इस पे पूछा जाता है फैक्टर्स, कि एस्केप वेलोसिटी किस किस पे डिपेंड करता है। तो सबसे मजेदार वाली बात, एस्केप वेलोसिटी इंडिपेंडेंट है किसके, independent of the mass of the particle. कि मेरे को किस चीज को फेंकना है ये उसके मास पे डिपेंड नहीं करता, उसके मास पे डिपेंड नहीं करता। मतलब अगर मैं एक पेन फेंकूं या एक इतना बड़ा पत्थर फेंकूं, दोनों के लिए मेरे को सेम वेलोसिटी ही से ही फेंकना पड़ेगा तो पार्टिकल बाहर जाएगा। ऐसा नहीं है कि पेन को कम फोर्स से फेंकना पड़ेगा और पत्थर को ज्यादा फोर्स से फेंकना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों को सेम वेलोसिटी देनी पड़ेगी। क्या अग्रीड हो पहले पॉइंट से?
Yes sir.
Good. दूसरा पॉइंट कि भैया याद रखो ये डिपेंड करता है, depend upon the mass of the planet, कि आप कौन से प्लैनेट से फेंक रहे हो ये उसके मास पर डिपेंड करता है। जैसे अगर मैं अर्थ से फेंक रहा हूं तो सिर्फ अर्थ के मास पर डिपेंड करेगा, किस चीज को फेंक रहा हूं उसके मास पर डिपेंड नहीं करेगा। तीसरा पॉइंट, ये डिपेंड करता है रेडियस ऑफ द प्लैनेट पे, रेडियस ऑफ द प्लैनेट पे। अब चेक कर लो ये तीनों फैक्टर्स आपको क्लियर हैं या नहीं।
Sir second.
Yes sir.
सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें ये वाला है, पहले दो पॉइंट्स, ये दोनों पॉइंट्स पे आपके डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्ट ऑप्शंस में दिया होता है कि एस्केप वेलोसिटी डिपेंड्स अपॉन, ये escape velocity does not depends upon, ऐसे करके आपको चार पॉइंट्स गिवन होंगे, आपको बताना है कौन सा करेक्ट है, कि किस पे डिपेंड करता है किस पे डिपेंड नहीं करता है।
Done sir.
Done. तो हम क्या करते हैं, हम अर्थ के लिए एस्केप वेलोसिटी कैलकुलेट कर लेते हैं, क्योंकि भैया मास ऑफ द पार्टिकल पे तो डिपेंड करता ही नहीं है। तो मैं ये पता कर लेता हूं कि चाहे मैं फोन फेंकूं चाहे पेन फेंकूं, कितनी वेलोसिटी से फेंकूं ताकि ये अर्थ से बाहर चले जाए, अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चले जाए, वापस अर्थ पे ना गिरे। तो टू Very good Samiksha.
Two kilometre per second.
तो हमें एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू पता है 9.8 और रेडियस ऑफ the earth जिसको नहीं पता वो याद रख लेना 6400 किलोमीटर्स होता है, 6400 किलोमीटर्स। तो जब मैं इसको कैलकुलेट करता हूं तो हमारे पास फाइनल आंसर आता है 11.2 किलोमीटर्स पर सेकंड। इतनी स्पीड से किसी एक पार्टिकल को फेंकोगे तो वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चले जाएगा और वो वापस अर्थ पे नहीं गिरेगा। ये अर्थ के लिए है। सिमिलरली आप मून के लिए याद रख लो, वैसे तो क्वेश्चन में हमेशा गिवन होती है, मून के लिए याद रख लो it is approximately 2.3 kilometre per second.
Yes sir.
बाकी क्वेश्चन में बस आपको अर्थ से पूछा जाएगा, मून तो वो डायरेक्टली क्वेश्चन में देगा ही देगा value.
Done sir.
Done sir.
Done, बहुत बढ़िया। बहुत छोटे छोटे टॉपिक बचे हैं, कोई बहुत डिफिकल्ट कुछ भी नहीं बचा, अब सिंपल सिंपल चीजें बची हैं। नेक्स्ट चीज ऑर्बिटल वेलोसिटी, जिसको हम डिनोट करेंगे we not से, ऑर्बिटल वेलोसिटी। भाई हम क्या कह रहे हैं कि ये हमारी अर्थ है और इसके आसपास किसी एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में हमारी कोई एक सैटेलाइट है, वो रिवॉल्व कर रही है। या आप चाहे तो उल्टा भी ले सकते हो, आप मतलब एक तरीके से ये अज्यूम कर सकते हो कि बीच में सन है और सन के आसपास क्या रिवॉल्व कर रही है, हमारी अर्थ रिवॉल्व कर रही है। तो भैया इधर तो हम फिलहाल मैं यही वाला ले रहा हूं कि ये हमारी अर्थ है, इसका रेडियस are, इसका मास एम, और कोई सैटेलाइट है जो रिवॉल्व कर रही है जिसका मास है स्मॉल एम। तो अगर ये रिवॉल्व कर रही है तो मतलब डेफिनेटली इसके पास कुछ ना कुछ स्पीड होनी चाहिए ना, तभी तो किसी स्पीड से रिवॉल्व करेगी।
Yes sir.
तो हम वो ही Speed calculate करना चाहते हैं कि इस सैटेलाइट की कितनी स्पीड होनी चाहिए रिवॉल्व करने के लिए।
Yes sir.
अब भैया हमने अज्यूम कर लिया कि सरफेस ऑफ the earth से इसका डिस्टेंस कितना है, सरफेस ऑफ the earth से इसका डिस्टेंस है एच। तो देखो इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात मेरे को ये बता दो, अगर कोई भी चीज रोटेट कर रही है तो उसको कौन सी फोर्स, कौन सी एक्सेलरेशन चाहिए होती है?
Centripetal.
Centripetal.
Very good. तो हम कहेंगे कि भैया इस पे सेंट्रीपिटल फोर्स तो लगना ही लगना चाहिए, सेंट्रीपिटल फोर्स के बिना तो ये घूम ही नहीं सकता। लेकिन सेंट्रीपिटल फोर्स कोई और फोर्स होता है जो सेंट्रीपिटल फोर्स में मदद करता है। तो मेरे को बताओ इधर कौन है वो फरिश्ता जो सेंट्रीपिटल force दे रहा है?
Sir gravitational.
Gravitational force.
Gravitational force. ये तो हमने कल भी डिस्कस किया था।
Yes sir.
Centripetal force का फॉर्मूला एम, स्मॉल एम लिखूं या Capital M लिखूं?
B C.
Small.
कुछ लोगों ने डाउटफुल से बोला, अरे भैया कौन सा पार्टिकल रिवॉल्व कर रहा है, कैपिटल एम या स्मॉल एम?
Sir small m.
Small.
M.
तो वही वाला मास तो लिखूँगा जो रिवॉल्व कर रहा है।
Yes.
Centripetal force के लिए हम वही वाला मास लिखते हैं जो घूम रहा है। जैसे अगर बीच में सन होता और यहाँ पे अर्थ होती तो किसका मास लेते, सन का या अर्थ का?
Earth.
Sir अर्थ का।
अर्थ का। बहुत बढ़िया। M V naught square divided by radius. मेरे को बताओ भैया इस सैटेलाइट का सर्कल का रेडियस कितना लिखूं?
R plus H.
Very good Samiksha, बहुत ही बढ़िया। आर प्लस एच, यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक का रेडियस देखा जाएगा। अब यार मैं बार बार आर प्लस एच लिखूँगा तो दिक्कत हो जाएगी। अभी हमने पिछली वाली डेरिवेशन में जो किया था इधर भी वही कर दो। आर प्लस एच को किससे रिप्लेस कर दूँ?
Small.
Small are से। तो यहीं नीचे लिख देता हूँ M V square by small R. मेरे को बताओ अब ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला क्या होगा अर्थ और सैटेलाइट के बीच का? G mass of the earth, mass of the satellite divided by इन दोनों के बीच का डिस्टेंस, और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है? आर प्लस एच का होल स्क्वायर, मतलब G M M upon R square. तो बस मैं आपसे इतना ही तो कह रहा हूँ कैलकुलेट करने के लिए कि सॉल्व करो और मेरे को बताओ we not की वैल्यू कितनी आ रही है। हमें we not ही तो कैलकुलेट करना है, कर दो कैलकुलेट, हो जाएगा किस्सा खत्म।
Root G M by R और root G acceleration due to gravity और आर.
वेरी गुड। तो मैं इधर देखूँगा मास मास कट जाएगा, एक रेडियस एक रेडियस कट जाएगा, तो यहीं से हमें एस के ये ऑर्बिटल वेलोसिटी का फॉर्मूला मिल गया root G M upon small R. Small R का मतलब था आर प्लस एच। पहले आप यहाँ तक कंप्लीट कर लो, कर लो, कोई डाउट हो तो बता दो, पहले यहीं तक कंप्लीट कर लो आप। और भैया जब से मैंने स्टार्ट किया है ना, आज पहली बार स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा है क्लास की, मतलब आज काफी बच्चे नए हैं या फिर बहुत दिनों बाद अपने दर्शन दे रहे हैं, जैसे कि संजीव बख्शी, बहुत दिनों बाद आपके दर्शन हो रहे हैं। और वेद, नहीं तुम तो थे यार एक दो क्लासेस में।
सर कल भी था।
हाँ कल भी थे, याद आ गया मेरे को यार।
इससे पहले भी होता सर।
अरे मेरी गलती दोस्त, मेरी गलती, माफी।
Done sir.
<laughs> Done.
Done sir.
चलो तो भैया आ जाते हैं। यार हमारे पास फॉर्मूला क्या आया? हमारे पास ऑर्बिटल वेलोसिटी का फॉर्मूला आया root G M by R plus H. एक तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, दूसरा कौन सा फॉर्मूला याद रखना है भाई? हमने अज्यूम कर लिया कि हमारी जो सैटेलाइट है ना वो अर्थ के काफी पास घूम रही है। मैंने अज्यूम कर लिया कि जो हमारी सैटेलाइट है अर्थ के काफी पास घूम रही है, तो उस केस में एच मेरा बहुत छोटा हो जाएगा रेडियस से।
अगर एच बहुत छोटा हो गया रेडियस से, इधर आर प्लस एच आ रहा है, तो किसको कैंसिल कर दूं?
एच को।
एच को, तो हमारे पास हो जाएगा root G M by R. लेकिन ये फॉर्मूला सिर्फ तभी यूज करना जब एच की वैल्यू बहुत कम दे रखी हो या क्वेश्चन में बोल रखा हो near to the surface of the earth. अब मेरे को बताओ एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला भी तो ऐसे ही कुछ आया था,
Yes sir.
Two root G M by R. तो क्या मैं कह सकता हूं कि भैया एस्केप वेलोसिटी और ऑर्बिटल वेलोसिटी में कैसा रिलेशन होगा?
Escape velocity is equals to under root 2 times of orbital velocity.
अरे बस किस्सा खत्म। तो ऑर्बिटल वेलोसिटी को आप चाहे तो रूट जी आर भी लिख सकते थे, लेकिन याद रखना ये रिलेशन सिर्फ कब वैलिड होगा? जब हमारा नियर टू सरफेस होगा, नहीं तो हर बार ये चीज एप्लीकेबल नहीं होगी। तो आपको टोटल तीन फॉर्मूले याद रखने हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी के लिए, root G M by R plus H, root G M by R और root small G into R. अब इससे ही, इन सारे फॉर्मूले से ही मेरे को ये बता दो कि ऑर्बिटल वेलोसिटी किस किस फैक्टर्स पे डिपेंड कर रही है और किस किस फैक्टर पे डिपेंड नहीं कर रही है। क्या ये मास ऑफ द सैटेलाइट पे डिपेंड कर रही है?
No sir.
तो पहला पॉइंट तो यही लिखेंगे कि यही अच्छी बात है कि भैया it is independent of mass of satellite, कि चाहे मैं अर्थ के आसपास कोई भी सैटेलाइट क्यों ना ले लूं, इनसेट, आर्यभट्टा या जो भी सैटेलाइट है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हमें तो बस ये देखना है कि हम कौन से प्लैनेट के अराउंड रिवॉल्व करा रहे हैं। ये मास ऑफ प्लैनेट पे डिपेंड करती है, और किस पे डिपेंड करती है ये?
Sir, radius of planet.
Radius of Planet पे डिपेंड करती है बस ये।
Radius.
तो एस्केप वेलोसिटी और ऑर्बिटल वेलोसिटी के फैक्टर्स बिल्कुल सेम सेम चल रहे हैं, independent of mass of the particle, dependent upon mass of the planet, dependent upon radius of the planet.
Done sir.
भाई सबको क्लियर है?
Yes sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Done. पहले मैं क्या कर रहा हूँ, आज सारे कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा हूँ क्योंकि बहुत छोटे छोटे चिन्ने चिन्ने से कॉन्सेप्ट है, तो पहले कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा हूँ, उसके बाद सारी चीजें न्यूमेरिकल वगैरह फिर एक साथ डील करेंगे। अब लास्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, मतलब लास्ट टॉपिक नहीं लेकिन इंपॉर्टेंट में last topic, total energy of a satellite. Total energy of a satellite, कि भैया कोई एक सैटेलाइट है उसकी टोटल एनर्जी कितनी होगी जब वो रिवॉल्व कर रही होगी किसी भी एक प्लैनेट के अराउंड। जैसे मैंने अज्यूम कर लिया कि भैया ये हमारी धरती, इसका रेडियस are और इसका मास एम, सेंटर पॉइंट ओ है, इसके आसपास, आसपास ही लिया मैंने, इसके आसपास हमारी कोई एक सैटेलाइट रिवॉल्व कर रही है। तो मेरे को बताओ जो ये सैटेलाइट रिवॉल्व कर रही है इसके पास कितनी कितनी एनर्जीज होगी।
बताओ।
काइनेटिक और
Sir kinetic energy.
भाई सबसे पहले, वेरी गुड, सबसे पहले तो ये रोटेट कर रही है, मूव कर रही है, मूव कर रही है तो कौन सी एनर्जी होगी?
पोटेंशियल Kinetic energy.
Kinetic energy. तो सबसे पहले तो इसी को कैलकुलेट करते हैं। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होगा हाफ एम इनटू, भैया ये कितनी स्पीड से रोटेट कर रही थी? ये वी नॉट स्पीड से रोटेट कर रही थी, तो इसलिए यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं? Half m v naught square. तो आपको अभी मैंने वी नॉट का फॉर्मूला बताया और मैंने ये भी बोल दिया था कि ये near to the earth surface है, तो बताओ वी नॉट का फॉर्मूला क्या लिखूं मैं?
Under root G M upon R.
Sir, under root G R. Under root G R.
Very good. तो मैं क्या कर रहा हूं, इस इक्वेशन इस वाले को यूज कर लो, इस वाले को यूज कर लो, तो मैं स्क्वायर करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा जी एम बाय आर। तो इसको बस थोड़ा सा रीअरेंज करके लिख रहा हूं, G M M upon two R. भैया सब लोग अच्छे से चेक कर लो, किसी को कोई डाउट हो तो प्लीज पूछ लो।
No
No sir.
Done. कि भैया काइनेटिक एनर्जी तो है ही। अब दूसरी बात मेरे को ये बताओ, क्या ये सैटेलाइट इस अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर रोटेट कर रही होती है या ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर रोटेट कर रही होती है?
Gravitational field के अंदर।
ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर रोटेट कर रही है। कैसे पता चला? भैया ये रोटेट कर रही है तो इस पर सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा होगा। सेंट्रीपिटल फोर्स किसने दिया होगा? ग्रेविटेशनल ने। ग्रेविटेशनल फोर्स तो तभी लगेगा ना जब ये फील्ड के अंदर होगी। अगर फील्ड के बाहर पहुंच जाएगी फिर तो काय का फोर्स, और जब कोई फोर्स ही नहीं लगेगा तो सेंट्रीपिटल फोर्स भी नहीं होगा। तो मतलब इस पे ग्रेविटेशनल फील्ड लग रही होगी, ग्रेविटेशनल फील्ड लग रही होगी तो इसके पास कौन सी एनर्जी आ जाएगी? Potential energy आ जाएगी। Potential energy का फॉर्मूला क्या होता है? माइनस जी पहला मास दूसरा मास डिवाइडेड बाय इन दोनों के बीच का डिस्टेंस। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है?
Small r.
स्मॉल आर है। चेक कर लो, कोई दिक्कत हो तो बता दो।
No sir.
अच्छा मैंने एक चीज गलती कर ली, यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, हमें स्मॉल आर ही लेना पड़ेगा क्योंकि सेंटर से यहां तक का डिस्टेंस कितना है? स्मॉल आर है। मेरी गलती, ठीक कर लो इसको प्लीज, मेरी गलती भाई। सेंटर से तो डिस्टेंस लूंगा क्योंकि वही तो रेडियस बनेगा इसका, तो स्मॉल आर आएगा।
Done sir.
तो मेरे को बता दो अब टोटल एनर्जी कितनी लिखूं? टोटल एनर्जी का मतलब होता है kinetic energy plus potential energy. तो जरा इन दोनों को ऐड करके प्लीज बता दो कि भैया कितना आंसर आएगा। अभी पीछे हमने क्वेश्चन में किया भी था ऐसा ही कुछ। चलो सब वेरीफाई करो, ये आ रहा है नहीं आ रहा।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
चलो बढ़िया, यहाँ तक कंप्लीट करो। नेक्स्ट स्लाइड में इस पे एक थोड़ी सी और बात कर लेते हैं और फिर कुछ न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल खेलते हैं।
Done sir.
Done done done. चलो बढ़िया। अगर आप फॉर्मूले को नोट डाउन करो, सारे फॉर्मूले को यहाँ लिख देता हूं फिर से, आपको इस सब में एक रिलेशन मिल जाएगा, एक रिश्तेदारी मिल जाएगी सब में। भैया काइनेटिक एनर्जी मेरे को मिला G M M upon two R, तो मैंने देखा कि भैया टोटल एनर्जी है minus G M M upon two R. तो मेरे को बताओ काइनेटिक एनर्जी और टोटल एनर्जी में क्या रिलेशन मिल रहा है आपको?
Inverse.
Negative.
मतलब मैं ये कह सकता हूं ना, total energy is nothing but it is minus of kinetic energy.
Kinetic
Kinetic energy.
क्या पहला रिलेशन समझ में आ गया?
Yes sir.
Done. उसके बाद अगर मैं Potential energy को देखूं तो Potential energy का फॉर्मूला था minus G M M upon R. तो क्या आप मेरे को टोटल एनर्जी और Potential energy के बीच में रिलेशन बता सकते हो कि टोटल एनर्जी और Potential energy के बीच में क्या रिलेशन है?
सर वो हाफ उसके
One by two of Potential energy.
Very good, कि टोटल एनर्जी Potential energy की हाफ होती है। बस इतनी रिश्तेदारी हमें बात करनी थी। चेक कर लो ये जो रिलेशन मैंने बताए क्या ये पूरे के पूरे समझ में आए?
Yes sir.
अब इस पे देखो क्वेश्चन कैसा आएगा, इस पे न्यूमेरिकल भी आएगा या कॉन्सेप्चुअल भी आएगा, दोनों ही क्वेश्चन बनते हैं। पहले तो आप इसको यहां तक नोट डाउन करो, मैं आपको दोनों टाइप के क्वेश्चन कराता हूं, चेक करना आपके आंसर्स क्या-क्या होंगे और समझ में आता है या नहीं आता।
Done sir.
Done.
Done sir.
चलो भैया क्वेश्चन पे देख करते हैं। ये आए हुए क्वेश्चन है, दो बार आया हुआ ये क्वेश्चन, याद रखना। बस कंडीशन थोड़ी सी चेंज कर दी थी, बाकी दो बार आया हुआ ये क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल में। भैया क्वेश्चन कह रहा है हमने क्या किया, किसी एक सैटेलाइट को हमने रिवॉल्व कराया है। पहले सपोज मैं सैटेलाइट को रिवॉल्व करा रहा हूं, इसका जो हाइट है वो आर है। अब मैंने इस सैटेलाइट को रिवॉल्व कराया दूसरे रेडियस में, और ये दूसरे रेडियस का इससे कितना डिस्टेंस है, इससे डिस्टेंस है टू are. Question repeat कर रहा हूं, पहले सैटेलाइट का ऑर्बिट का रेडियस कितना था पहले ये बता दो, आर वन की वैल्यू कितनी लिखूं?
R.
R.
हमें सैटेलाइट के रेडियस की बात करनी है तो सैटेलाइट का रेडियस सेंटर से लिया जाता है। तो मेरे को बताओ अब इनिशियल रेडियस कितना है सैटेलाइट का?
Sir two R.
Two R होगा या नहीं होगा?
Yes sir.
Yes sir.
Final radius बताओ, फाइनल रेडियस कितना हो जाएगा?
Three.
Three R.
वेरी गुड तो क्वेश्चन की अब भावनाओं को समझो, क्वेश्चन क्या बोल रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है कि भैया हमने क्या किया, we have increase the orbit of the satellite. हमारे सैटेलाइट का जो ऑर्बिट था पहले वो आर हाइट पे था, हमने आर हाइट से लेके उसको टू आर हाइट पे पहुंचा दिया। तो भैया रेडियस हो जाएगा टू are और फाइनल रेडियस हो जाएगा थ्री आर. अब मेरे को कुछ ना कुछ रिलेशन गिवन है, मेरे को बताना है कि कौन सा रिलेशन करेक्ट है, कौन सा रिलेशन करेक्ट है। तो मेरे को पहले बोला गया है कि भैया काइनेटिक एनर्जी में इंक्रीज हो रहा है और टोटल एनर्जी भी इंक्रीज हो रही है। दूसरा मेरे को बोला है कि काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज हो रही है, टोटल एनर्जी भी डिक्रीज हो रही है। तीसरा रिलेशन मेरे को बोला कि भैया काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो रही है लेकिन टोटल एनर्जी डिक्रीज हो रही है। और मेरे को फोर्थ रिलेशन क्या बोला हुआ है, फोर्थ रिलेशन बोला हुआ है कि भैया काइनेटिक एनर्जी आपकी डिक्रीज हुई है वेयर टोटल एनर्जी आपकी इंक्रीज हुई है। आपको बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। पहले आराम से सोच लो, आराम से सोच लो, उसके बाद पोल कंडक्ट करूंगा, पोल में आंसर देना। तो चलो अब मैं पोल कंडक्ट कर रहा हूं, सब चेक करना कि भैया देखते हैं क्या क्या आंसर आता है। चलो मतलब यार कुछ बच्चों ने बिल्कुल भी ध्यान से नहीं सुना है। मेरे को ऐसा लगा था कि, कि कम से कम दो ऑप्शन ऐसे होंगे जिन पे कोई भी बच्चा मार्क नहीं करेगा, लेकिन उन दो ऑप्शंस पे भी बच्चे मार्क कर रहे हैं आंसर्स अपना। भाई लास्ट टेन सेकेंड्स और अभी तक सिर्फ फोर्टी परसेंट स्टूडेंट्स ने आंसर दिया है, सिर्फ तीस बच्चों ने, सत्तर में से सिर्फ तीस बच्चों ने, यार हद ही हो गई मतलब। फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन एक मिनट में सिर्फ।
अगली बार से मैंने पोल कंडक्ट करना ही नहीं है। मैंने आपको बोलना कि आप चैट बॉक्स में आंसर भेजो, तभी मेरे को पता चलेगा कौन बच्चा रिस्पॉन्ड कर रहा है, कौन बच्चा रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा। डेढ़ मिनट हो गया और सिर्फ अभी तक सिक्सटी परसेंट बच्चों ने आंसर दिया है। चलो लेट्स सी। तो भैया बात ऐसी है कि ऑप्शन बी को और डी को बराबर बराबर ग्यारह लोग ग्यारह लोग, ऑप्शन सी सबसे ज्यादा लोगों ने मार्क किया अठारह लोग, और ऑप्शन ए को पांच लोगों ने मार्क किया है। तो चलो देखते हैं क्या आंसर होना चाहिए। भाई अभी <clears throat> सबसे पहले पीछे वाले रिलेशन से देखो, टोटल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी में इनवर्स रिलेशन है। नेगेटिव साइन का मतलब क्या है? इनवर्स रिलेशन है, मतलब दोनों के साथ सेम चीजें नहीं हो सकती। अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है तो टोटल एनर्जी को क्या होना पड़ेगा? कम होना ही पड़ेगा।
Decrease.
Decrease.
और या फिर काइनेटिक एनर्जी अगर डिक्रीज हो रही है तो टोटल एनर्जी को क्या होना पड़ेगा? इंक्रीज होना पड़ेगा।
Increase.
दोनों के साथ सेम एक साथ चीज नहीं हो सकती। तो यार इधर बस यही चीज तो समझनी थी, ये चीज फिर लगता है लोगों ने ध्यान से सुनी ही नहीं कि भाई ऑप्शन ए और ऑप्शन बी तो सही हो ही नहीं सकता, क्योंकि इसमें तो दोनों के साथ सेम सेम चीजें हो रही हैं, वो पॉसिबल नहीं है। तो ए और बी तो गलत है, मतलब आंसर कहीं ना कहीं सी या डी में से ही सही है। तो देखते हैं कैसे सही होगा। भैया काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है G M M upon two R. तो मेरे को बताओ अगर मैं आर की वैल्यू इंक्रीज कर रहा हूं, इधर आर की वैल्यू इंक्रीज हो रही है टू are से लेके थ्री are तक, अगर आर की वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो काइनेटिक एनर्जी पे क्या फर्क पड़ना चाहिए?
Decrease.
Decrease होनी चाहिए।
डिक्रीज होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी और आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल है और यहाँ पे पॉजिटिव ही है, तो kinetic energy decrease option D, और अगर काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज तो definitely total energy increase.
Yes sir.
Yes sir.
क्या क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर है?
Yes
Yes sir.
Done, बढ़िया।
Yes sir.
Sir.
चलो
Sir इसकी पोटेंशियल एनर्जी का क्या होगा फिर?
Potential energy भी के साथ भी देख लेते हैं। Potential energy का फॉर्मूला है minus G M M upon R. तो ये बताओ कि हमारे आर के साथ क्या हुआ है? इंक्रीज हुआ है ना?
Potential
Increase.
तो याद रखो Potential energy भी क्या हुई होगी? इंक्रीज हुई होगी।
Increase.
Increase.
कैसे पता चला? भाई Potential energy और आर का इनवर्स रिलेशन है, लेकिन यहाँ पे फिर साथ में और भी क्या लगा हुआ है?
And
नेगेटिव भी लगा हुआ है। तो अल्टीमेटली Potential energy और आर के बीच में कैसा रिलेशन है? डायरेक्ट रिलेशन है। तो अगर आर इंक्रीज तो Potential energy भी क्या होगा? इंक्रीज होगा। भैया चेक कर लो, किसी को इसमें भी कोई दिक्कत तो नहीं है ना?
No sir.
बढ़िया। तो एक बार तो ये क्वेश्चन आ गया। अब दूसरा क्वेश्चन देखो, दूसरा क्वेश्चन वैल्यू के साथ आया है, मतलब न्यूमेरिकल आया है। दूसरा क्वेश्चन क्या आया है, यहां लिख रहा हूं, what extra energy is required to rotate the satellite, to rotate the satellite In an orbit of three R से लेके हमने इसको लिफ्ट किया है to lift it to four R. Repeat कर रहा हूं, क्वेश्चन क्या कह रहा है भैया? सीधा सीधा क्वेश्चन ये कह रहा है कि मेरे को बताओ कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड है इस सैटेलाइट को रोटेट कराने के लिए in an orbit of three R से लेके हम उसको कितना लिफ्ट करा रहे हैं फोर आर में। मतलब इधर इनिशियल रेडियस कितना है?
Three R.
इधर थ्री आर ही है, फोर आर नहीं होगा।
Four
क्यों? क्योंकि इसने पहले से सैटेलाइट के ऑर्बिट का रेडियस की बात करी है, इसने हाइट नहीं बोला। जैसे पिछले क्वेश्चन में तो उसने हाइट बोला था आर, लेकिन इसने तो प्रॉपर ऑर्बिट दिया है आर, और फाइनल रेडियस कितना है? फोर आर।
Four R.
तो मेरे को बताओ कितनी एक्स्ट्रा एनर्जी देनी पड़ेगी, तो उसको कैसे कैलकुलेट करोगे? बस मैं स्टेप बता रहा हूं, कैलकुलेट आप ही करोगे। सबसे पहले तो आप इनिशियल टोटल एनर्जी निकालो जब इसका रेडियस थ्री आर था। उसके बाद आप फाइनल टोटल एनर्जी निकालो कब? जब उसका रेडियस कितना था? फोर आर था। टोटल एनर्जी इनिशियल और टोटल एनर्जी फाइनल, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, मतलब डिफरेंस निकाल लो, तो आपको पता चल जाएगा कि जो भैया डिफरेंस आ रहा है मतलब उतनी ही एनर्जी देनी है। किस्सा खत्म। सॉल्व करके आंसर बताओ कितना आ रहा है। सबको क्वेश्चन तो क्लियर है ना, या कोई ऐसा है जिसको सर क्वेश्चन ही क्लियर नहीं है हमें अभी तक?
Sir clear.
क्लियर है, गुड। अरे भाई क्या हो गया, अब तक तो आंसर आ जाना चाहिए था।
हम्म, देखते हैं संजना। तो भैया टोटल एनर्जी का फॉर्मूले में ही तो बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी थी, इसमें इतना टाइम क्यों लगा रहे हो? टोटल एनर्जी का formula G M M upon two R. तो मेरे को बताओ इधर क्या आ जाएगा? Minus G M M upon कितना हो जाएगा नीचे डिनोमिनेटर में? टू इंटू थ्री आर. तो ये हो जाएगा हमारे पास minus G M M upon six R. Similarly final energy बताओ, फाइनल एनर्जी कितनी लिखूं?
Minus G M upon
G M upon two into four.
Very good, तो ये बन जाएगा एट आर। अब मैं आपसे यही कह रहा हूं कि आपको डिफरेंस इन टोटल एनर्जी निकालना है, तो मतलब ये हो जाएगा minus G M M upon eight R minus of G M M upon six R. लेकिन मेरे को माइनस माइनस बीच में क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। जिसको डाउट हो देख लो मैंने क्या किया है, मैंने फाइनल माइनस इनिशियल लिखा है, तो फाइनल तो हो गया minus G M M upon eight R minus of total initial energy, तो इधर भी नेगेटिव था तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव बन जाएगा। तो अब इसको कैलकुलेट करके बता दो बस कितना आ रहा है भैया आंसर। एलसीएम कितना आएगा?
Twenty four R.
24 आर। तो यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास minus three G M M upon और मतलब minus three G M M plus इधर कितना हो जाएगा, इधर हो जाएगा फोर जी एम एम। तो हमारे पास फाइनल आंसर आ रहा है, final answer is G M M upon twenty four R. This is the final answer. तो प्रज्वल आपका आंसर बिल्कुल सही है, गुड
Done sir.
डन। चलो भाई बहुत बढ़िया, सब लोग चेक कर लो, इस टाइप के क्वेश्चन कुछ भी आएंगे तो सॉल्व हो जाएंगे या नहीं हो पाएंगे अब?
Yes sir.
Yes sir.
Done. तो बस एक थोड़ा सा एक क्वेश्चन और है, इसका कॉन्सेप्ट मेरे को ही समझाना है, तो बस पहले क्वेश्चन लिख लो फिर कॉन्सेप्ट समझाना चालू करूंगा, क्योंकि ये थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है। इसका मास है गिवन सिक्सटीन एम, इसका मास गिवन है एम, इसका रेडियस टू ए, इसका radius A, centre to centre जो लेंथ है वो हमें गिवन है टेन ए।
चलो जितना मैंने क्वेश्चन ड्रॉ किया है पहले आप इतना काम कर लो, फिर एक्सप्लेन करना चालू करता हूँ कि क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है।
Done sir.
Done, लिखो। Find the minimum velocity with which, find the minimum velocity with which the particle m should be fired such that it reaches the surface of the second sphere, such that it reaches the surface of the second sphere. अब क्वेश्चन की भावना समझो भैया, क्या कर रहे हैं हम। क्या कर रहे हैं कि भैया हम हमारे पास दो स्फीयर हैं, एक बड़ा स्फीयर है मास 16m, एक छोटा स्फीयर है जिसका मास है m। बड़े स्फीयर का रेडियस है 2a, छोटे स्फीयर का रेडियस कितना दिया है मैंने, स्मॉल ए, मतलब सिंगल ए। हम क्या कर रहे हैं, हम बड़े स्फीयर से एक पार्टिकल को फायर कर रहे हैं, पार्टिकल को एनर्जी दे रहे हैं, फायर कर रहे हैं। मेरे को बताना है कि कम से कम कितनी वेलोसिटी देनी चाहिए इस पार्टिकल को ताकि ये पार्टिकल कहाँ पहुँच जाए, ताकि ये पार्टिकल हमारे सेकंड स्फीयर के सरफेस पे पहुँच जाए। पहले तो सब इतना ही चेक करके बता देना कि क्वेश्चन क्लियर है या नहीं, स्टेप्स तो बाद में देखेंगे। क्वेश्चन क्लियर है?
Yes sir.
Yes.
Yes, sir.
बढ़िया। अब एक बात बताओ, सपोज मैं क्या कह रहा हूं, मैं इस बड़े स्फीयर के पास हूं कहीं ना कहीं, तो मेरे को बताओ सपोज पॉइंट ए पे अगर मैं पूछूं, पॉइंट ए पे किसका फोर्स ज्यादा होगा, 16m वाले का या एम वाले का?
Sixteen N M.
Very good. तो यार अगर मैं पॉइंट ए की बात करूँ तो पॉइंट ए पे हमारा पॉइंट ए का किससे डिस्टेंस कम है, 16m वाले से डिस्टेंस कम है। तो किसका फोर्स ज्यादा डोमिनेंट होगा, ज्यादा स्ट्रांग होगा? 16m वाले का फोर्स ज्यादा स्ट्रांग होगा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पॉइंट ए से धीरे धीरे आगे बढ़ रहा हूँ। तो जब मैं पॉइंट ए से धीरे धीरे आगे बढ़ रहा हूँ तो जो ये 16m वाला फोर्स मेरे पे लगा रहा है, उस फोर्स पे क्या फर्क पड़ेगा ये बताओ।
डिक्रीज होगा।
वेरी गुड भैया, जैसे जैसे मैं दूर जाऊँगा फोर्स की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी। तो देखो होगा क्या, जैसे ही मैं इस पार्टिकल को सरफेस से दूर ले जाता जाऊँगा, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस ऐसा आएगा, फिर से रिपीट कर रहा हूँ सुन लो, मैं जैसे इस पार्टिकल को सरफेस से दूर ले जाता जाऊँगा, इस 16m वाले का फोर्स डिक्रीज होता चले जाएगा और एक पर्टिकुलर डिस्टेंस ऐसा आएगा जहाँ पे 16m वाले का फोर्स क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा डिक्रीज करके। फिर इसके बाद जो रीजन स्टार्ट होगा, इस पॉइंट एन के बाद जो रीजन स्टार्ट होगा उसमें किसका फोर्स स्ट्रांग हो जाएगा,
एम का।
एम का।
एम वाले का। तो भैया अगर आप थोड़ा सा समझो इस बात को, बात सिर्फ इतनी सी है कि हमारा टारगेट क्या होता है, हमारा टारगेट होता है बस पार्टिकल को पॉइंट एन तक पहुंचाने का। क्यों? क्योंकि पॉइंट एन तक 16 एम वाले का फोर्स बड़ा होगा तो ये उसको खींचने की कोशिश करता रहेगा। लेकिन जैसे ही मैं पॉइंट एन तक पहुंच गया, 16 एम वाले का फोर्स खत्म हो गया, फिर एम वाले का फोर्स चालू हो जाएगा। जब एम वाले का फोर्स चालू हो जाएगा तो फिर मेरे को वेलोसिटी देने की जरूरत क्या है, मैं पार्टिकल को छोड़ूंगा तो वो तो अपने आप इसको ट्रैक कर लेगा ना, क्योंकि फिर तो इसका फोर्स चालू हो जाएगा। क्या ये वाली बात समझ में आई है या रिपीट करूं, वापस से समझाऊं?
Yes sir.
सर आ गया समझ।
Clear sir.
No sir.
ठीक है, पक्का क्लियर है ना सबको?
Yes
Yes sir.
डन। तो इस टाइप के क्वेश्चन में हमें देखो सबसे पहले क्या करना होता है, सबसे पहले तो हमें इस एन की वैल्यू निकालनी होती है न्यूट्रल पॉइंट की। याद रखना इस क्वेश्चन के कुछ दो तीन स्टेप हैं और वही बस वैल्यू रखनी है। तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा, स्टेप वन कि भैया मैं निकालूंगा न्यूट्रल पॉइंट। क्यों न्यूट्रल पॉइंट फाइंड करना है, और ये मैंने आपको पहली क्लास में ही बताया था, मतलब कल की क्लास में ही बताया था कि भैया न्यूट्रल पॉइंट किसके पास होता है, जिसका मास कम होता है न्यूट्रल पॉइंट हमेशा उसके पास होता है। तो आप क्या कर लो, इस डिस्टेंस को ले लो एक्स, तो मेरे को बताओ रिमेनिंग डिस्टेंस कितना बचा?
Ten A minus x.
Very good, ten A minus x. तो let's calculate neutral point in the next slide. किसी को किसी भी स्टेप में दिक्कत आ जाए तो वहीं रोक देना, बोलना सर भैया नहीं समझ में आया ये कुछ भी। न्यूट्रल पॉइंट फाइंड करेंगे तो मैं लिखूंगा कि भैया जो पहले पार्टिकल का फोर्स होगा और जो दूसरे पार्टिकल का फोर्स होगा वो दोनों इक्वल एंड अपोजिट होने चाहिए। तो पहले वाले का फोर्स हो जाएगा G sixteen M mass of the particle small M divided by भैया इनके बीच का डिस्टेंस है टेन माइनस एक्स का होल स्क्वायर इक्वल्स टू दूसरे वाले का फोर्स होगा जी एम स्मॉल एम और इनके बीच का डिस्टेंस कितना था एक्स स्क्वायर।
X square.
बता इसको सॉल्व करके सबसे पहले तो मेरे को आप एक्स की वैल्यू बता दो, सॉल्व करके एक्स की वैल्यू। तो क्या क्या कटा, capital G capital G small M small M capital M capital M, ये सब कट गया। मेरे पास बचा 16 divided by ten minus sorry ten A minus X का whole square equals to one by x square. अब क्या करना चाहिए नेक्स्ट स्टेप में?
Sir cross multiply.
नहीं, दोनों साइड स्क्वायर रूट लेना चाहिए पहले, ताकि ये स्क्वायर स्क्वायर हट जाए। तो 16 का स्क्वायर रूट हो जाएगा 4, यहाँ पे बचेगा टेन ए माइनस एक्स, यहाँ पे बचेगा सिर्फ वन बाई एक्स। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप सब लोग मुझे एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करके बताओ। चलो।
अक्षित कितना आ रहा है आर की वैल्यू कैलकुलेट हो गई क्या?
Sir, x is equals to 2a.
Very good, x equals to two A आ रहा है, बहुत बढ़िया निवेदिता गुड, प्रियांशी बिल्कुल सही। तो याद रखो यार ये वाला डिस्टेंस हमारे पास टू ए आ गया, तो ऑटोमेटिकली ये वाला डिस्टेंस हो गया हमारे पास एट ए। स्टेप वन सबको क्लियर है तो देख लो। अब फिर बात करेंगे स्टेप टू की और फिर हमारा आंसर आ जाएगा। स्टेप टू क्या कहता है, सपोज इस पॉइंट को पॉइंट कैपिटल ए ले लो। स्टेप टू कहता है कि भैया आप टोटल एनर्जी लिखो पॉइंट ए की और टोटल एनर्जी लिखो पॉइंट एन पर। टोटल एनर्जी हमेशा क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है, तो इससे हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो पॉइंट ए पे आप मेरे को बताओ टोटल एनर्जी पॉइंट ए पे कितनी होगी, मेरे को बताओ पॉइंट ए पे कितनी एनर्जी होगी पार्टिकल के पास। एक तो ये कुछ ना कुछ किसी एक डिस्टेंस पे रखा हुआ है, Potential energy होगी, साथ ही साथ मैं इसको किसी वेलोसिटी से फायर कर रहा हूं तो और कौन सी एनर्जी होगी इसके पास?
Kinetic.
Kinetic energy.
Kinetic energy.
तो सबसे पहले मैं Potential energy लिखता हूं बड़े स्फेयर की वजह से। तो Potential energy का फॉर्मूला माइनस जी, पहला मास दूसरा मास डिवाइडेड बाय सेंटर से लेके वहां तक का डिस्टेंस। तो कितना डिस्टेंस है सेंटर से लेके सरफेस तक का, पॉइंट ए तक का, टू ए है ना भाई।
Yes, sir.
फिर अब छोटे स्फेयर की वजह से लिखो, छोटे स्फेयर की वजह से होगा G capital M small M. अब आप मेरे को ये सोच के बताओ कि सेंटर से लेके पॉइंट ए तक का डिस्टेंस कितना होगा। अरे क्या हो गया, सेंटर से लेके सेंटर तक का डिस्टेंस टेन ए है, ये वाला डिस्टेंस टू ए है, तो ये डिस्टेंस कितना बचा,
Eight.
Eight.
A.
एट ए। तो बस वही लिखने के लिए कह रहा हूं, तो वहां पे लिख दो भैया एट ए। उसके बाद कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी भी होगी हाफ एम वी स्क्वायर। अब न्यूट्रल पॉइंट पे बात करते हैं। न्यूट्रल पॉइंट पे कितनी एनर्जी होगी? न्यूट्रल पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई होगी, क्योंकि मेरा टारगेट था बस उसको न्यूट्रल पॉइंट तक का पहुंचाना। तो इधर अब काइनेटिक एनर्जी नहीं आएगी, इधर सिर्फ Potential energy आएगी। तो minus G sixteen M into small M. मेरे को बताओ यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस मैंने अभी अभी लिखा कितना है, सेंटर से लेके यहां तक का डिस्टेंस एट ए, बहुत बढ़िया।
Eight.
Minus G M M divided by remaining distance कितना बचा था, टू ए।
Two A.
अब चेक करो क्या क्या कट रहा है। सबसे पहले अगर आप नोटिस करो हमारा स्मॉल एम सब में आ रहा है, स्मॉल एम तो गया कट। अब आपको बस मैं कह रहा हूं इस पूरे सारे टर्म्स को, मतलब इस वाले टर्म को और इस वाले टर्म को, दोनों को इधर ले जाओ, दोनों को इधर ले जाओ, और फाइनल बस आप मेरे को वी स्क्वायर की वैल्यू कैलकुलेट करके दे दो। क्या इतना काम कर लोगे?
Yes sir.
Done. तो इतना काम कंप्लीट करना है आपको टिल दी नेक्स्ट क्लास, मतलब कल की क्लास तक।
Yes sir.
Done. Steps check कर लो, फिर से रिपीट कर देता हूं बस। स्टेप में कुछ नहीं किया मैंने। सबसे पहले न्यूट्रल पॉइंट निकाला स्टेप वन, उसके बाद स्टेप टू यही है कि किसी भी दो पॉइंट्स पर टोटल एनर्जी मैंने इक्वेट कर दी है। एक हमेशा न्यूट्रल पॉइंट लूंगा क्योंकि न्यूट्रल पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी और हमारा टारगेट सिर्फ न्यूट्रल पॉइंट तक का पहुंचाने का होगा, क्योंकि उसके बाद तो दूसरा स्फीयर उसको अपने आप खींच लेगा, उसमें फिर मेरे को कुछ मेहनत नहीं करनी। और एक पॉइंट ए पे टोटल एनर्जी लिखूंगा क्योंकि मैं वहां से उस पार्टिकल को फायर कर रहा हूं। पॉइंट ए पे दो Potential energy होगी, बड़े स्फीयर की, छोटे स्फीयर की और काइनेटिक एनर्जी। पॉइंट एन पे सिर्फ दो ही एनर्जी होगी, Potential energy बड़े स्फीयर की, Potential energy छोटे स्फीयर की, बस। तो भैया calculation part I am giving as a homework, ये इसको कंप्लीट कर लेना, पूरा यहाँ तक रिवाइज कर लेना। हमारा ऑलमोस्ट 95% ऑफ द चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, हल्का फुल्का बचा है, वो बचे हैं बस केपलर्स लॉ, वो हम करेंगे कल की क्लास में। तो आज के लिए इतना ही। चेक करो, कोई डाउट है तो पूछ लो, बाकी टाटास, बाय बाय, टेक केयर और एंजॉय।
सर ये स्टेप वन वाली स्लाइड दिखाना।
हाँ येलो। न्यूट्रल पॉइंट का मतलब दो फील्ड या दो फोर्सेस इक्वल होने चाहिए, अपोजिट होने चाहिए, तभी वो कैंसिल आउट होंगे।
ये
हाँ कुछ पूछ रहे थे आप?
नो।
ठीक है समझ रहा हूँ।